Welcome you to my channel practice2perfect. आज का वीडियो हिंदी में छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा के विषय पर है। इस वीडियो में हम छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा पढ़ेंगे और साथ ही उसका अभ्यास भी करेंगे। यह है छोटी ई और उसकी मात्रा ऐसी लिखी जाती है। यहाँ पर यह याद रखना है कि छोटी ई की मात्रा व्यंजन के पहले लगाई जाती है। छोटी ई की मात्रा का उच्चारण इ होता है और जब हम इसे व्यंजन के साथ लिखते हैं तब व्यंजन का उच्चारण धीमे स्वर में किया जाता है। जैसे क में छोटी ई की मात्रा लगाने से बनता है कि, ग में छोटी ई की मात्रा लगाने से बनता है गी। अब हम छोटी ई की मात्रा के कुछ शब्द देखेंगे। प में छोटी ई की मात्रा पि, त में आ की मात्रा ता, पिता। द में छोटी ई की मात्रा दि, न, दिन। क में छोटी ई की मात्रा के, ल में आ की मात्रा ला, किला। त में छोटी ई की मात्रा ति, ल, तिल। अब हम badi ee ki matra पढ़ेंगे। यह है बड़ी ई और इसकी मात्रा ऐसे लिखी जाती है। यहाँ पर यह याद रखना है कि badi ee ki matra व्यंजन के बाद लगाई जाती है। badi ee की मात्रा का उच्चारण ई होता है और जब हम इसे व्यंजन के साथ लिखते हैं तब व्यंजन का उच्चारण लंबा और तेज होता है। जैसे थ में छोट बड़ी ई की मात्रा लगाने से यह बनता है थी। ल में बड़ी ई की मात्रा लगाने से इसका उच्चारण होता है ली। अब हम badi ee की मात्रा वाले कुछ शब्द देखेंगे। त में बड़ी ई की मात्रा ती, र, तीर। न, द में बड़ी ई की मात्रा दी, नदी। द, ह में बड़ी ई की मात्रा ही, दही। च में बड़ी ई की मात्रा ची, न में बड़ी ई की मात्रा नी, चीनी। अभ्यास के लिए दोनों मात्रा के शब्द पढ़िए, इससे आपका उच्चारण क्लियर होगा और उसी के साथ शब्दों को लिखकर भी प्रैक्टिस करें। अब हम इन दोनों मात्राओं के लिए कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस देखेंगे।
क्वेश्चन वन, जोड़ो और लिखो। मैं पहला एग्जाम्पल समझाती हूँ। यहाँ पर दिया गया है त प्लस छोटी ई की मात्रा प्लस क, जो बनता है कि, प्लस या, तो जो शब्द बनता है वह है तकिया। हम एक और एग्जाम्पल देखेंगे। च में बड़ी ई की मात्रा बनता है ची प्लस ल, तो यह जो शब्द बनता है वह है चील। इसी प्रकार से आपको सभी प्रश्नों के यहाँ उत्तर लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर टू, छोटी ई की मात्रा लगाकर शब्द यहाँ पूरा करना है। जो शब्द दिए गए हैं उसमें आपको किसी एक व्यंजन में छोटी ई की मात्रा लगाकर एक सही शब्द बनाना है। जैसे यहाँ पर लिखा गया है क ताब, इसमें जब क में हम छोटी ई की मात्रा लगाते हैं तो जो शब्द बनता है वह है किताब। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ बड़ी ई की मात्रा लगाकर आपको एक शब्द पूरा करना है। यहाँ पर दिया गया है त र तर, इसमें त में हमने बड़ी ई की मात्रा लगाई और शब्द बना तीर। क्वेश्चन नंबर फोर, सही शब्द चुनो। हर प्रश्न में तीन ऑप्शंस दिए गए हैं और केवल एक ही ऑप्शन करेक्ट है। पढ़ के सही उच्चारण करके आपको यहाँ पर सही ऑप्शन को चुनना है। यहाँ पर भी उसी प्रश्न के लिए कुछ और भी क्वेश्चंस दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, चित्र दिए गए हैं, इन चित्रों को पहचानो और सही शब्द के साथ इनको मिलाओ। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे। क्वेश्चन है पहेली पूरी करो। इस प्रश्न में आपको चित्र दिए गए हैं और उसकी सहायता से आपको शब्द पूरा करना है। एक खाली स्थान दिया गया है, उस खाली स्थान में एक व्यंजन और उसके साथ या तो छोटी ई की मात्रा या बड़ी ई की मात्रा लगेगी और उससे एक शब्द बनेगा और वह शब्द उस चित्र से आपको उसकी सहायता मिलेगी।
यहाँ आपको सभी प्रश्नों के उत्तर भी मिल जाएंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आप अपने कमेंट्स ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.